दोस्तो, मेरा नाम है शौनभ और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि यह AUTO-LIKERS actually करते क्या है इससे पहले भी मैंने AUTO-LIKERS पर एक कवरेज़ किया था अभी मैं दूसरा कवरेज़ करने जा रहा हूँ जिसमें मैं आपको autolikers के बारे में और विस्तार से बताऊंगा तो autolikers से खत्रा क्या हो सकता है यह देखिए यह जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ 5 minutes में 500 likes Facebook autolikers नीचे लिखा हुआ है खत्रा actually खत्रा क्यों है यह मैं आपको बताऊंगा कि actually हम जब autolikers को कुछ भी autolikers यूज करने से पहले हमें सबसे पहले settings में जाके हमारे profile में जितने भी सब कुछ है उन सब को public करना पड़ता है public का मतलब साए सब लोग जानते होंगे कि पूरी दुनिया उस post को सब कुछ को देख सकती है इससे क्या होता है कि हमारी जो है वो privacy जली आती है privacy जाने के कारण हमारे कुछ भी secret नहीं जाया तो सब कुछ हमारे account से leak होई लगता है autolikers को आपको मजाक में उड़ाना ही सही है जासा कि यह देख सकते हैं यह मैंने आप पिछले दिखाया यह एक autolikers का app है कुछ-कुछ app fake भी होते है कुछ-कुछ app autolikers के fake भी होते है यह आप एक comment देख सकते है waste of time and space don't attempt to download it यह देखिए यह एक बंद्या ने लिखा है कि यह बिलकुल यह waste of time है और कुछ-कुछ apps जो है वो fake apps होते है वो आपको बस email ID और password चाहिए होता है उनको बस एक बार उनको आपके account का email ID और password मिल जाए फिर वो आपके account को hack कर लेते है और hack करने के बाद आपके account से illegal चीजे हो जाती है तो उमीद करता हूँ कि आपको यह video पसंद आया होगा अगर आपको यह video पसंद आया है तो like करें और अगर पसंद नहीं भी आया है तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं आके और भी अच्छा video लापाऊं तब तक के लिए goodbye जाए हिंड वंदे मातरम